Hello and welcome back to PYQpedia. हम लोग 30 डेज रैपिड रिवीजन सीरीज चला रहे हैं इन्फोर्समेंट ऑफिसर, अकाउंट ऑफिसर और APFC की जो एग्जाम होने वाली है 2023 में, उसके लिए। और ये हमारा ट्वेल्थ डे है। इससे पहले हम लोगों ने 11 दिन का रिवीजन कोर्स कंप्लीट किया है। उसमें जो फर्स्ट 3 डेज था वो आपको industrial relation and industrial relation and labour laws पे किया था। उसके बाद जो 3 दिन था वो हम लोगों ने अकाउंटेंसी पे किया था। उसके बाद जो 3 डेज था वो हम लोगों ने social security, population, globalisation and insurance पे किया था। और इसके बाद जो हम लोग अभी कर रहे हैं वो जो है वो आपका है current events and developmental issues. ठीक है, तो यहाँ पे इसमें current event and development issues का ये पार्ट 3 है। इससे पहले हम लोगों ने हम लोगों ने 2 पार्ट किए थे। फर्स्ट पार्ट में जो previous year question पूछे गए थे, जो भी UPSC में 2023 में जो UPSC ने जिस जो एग्जाम कराई है वहाँ से हम लोगों ने previous year question किए थे करंट अफेयर्स के। इसके बाद सेकेंड डे हम लोगों ने मई 2022 से मई 2022 से आपको अक्टूबर 2022 तक के करंट अफेयर्स किए थे। ठीक है, अब जो हम आज करने वाले हैं वो नवंबर 2022 से लेकर के मई 2023 तक के करंट अफेयर कहने करने वाले हैं। ठीक है, तो इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है वो हम लोग आज कंप्लीट करेंगे। कुछ पॉलिटी के, इकोनॉमी के और हिस्ट्री के क्वेश्चन अगर बच जाएंगे वो हम लोग रेस्पेक्टिव पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमी में ऐड कर देंगे। ठीक है, आज सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स 2023 का रिजल्ट आया है और जिनका उसमें सिलेक्शन हो गया है उनको बहुत बहुत ही बधाइयाँ, और जिनका नहीं हुआ है उनको टेंशन लेने की बात नहीं है। ये भी आपको बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। APFC भी 10 लेवल की पोस्ट होती है, ठीक है, और इन्फोर्समेंट ऑफिसर भी अगर आपकी हो रही तो 8 लेवल पे पोस्ट होती है। तो दोनों बहुत ही अच्छी जॉब है, तो आप इस पर लग जाइए। और अभी आपके पास में अराउंड सिक्सटी सेवनटीन एटीन डेज हैं और आपने तैयारी की होगी सिविल सर्विसेज में जब जीएस की, तो जो बाकी चीज़ें जो बच गई वो आप कर सकते हो। अब उसमें क्या है कि जैसे कि हम लोग आज अगर current events and development issues complete कर लेंगे तो आप उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे इंग्लिश सेक्शन और then फिर हम लोग को साइंस सेक्शन स्टार्ट करना है। बहुत सारे लोगों का ये क्वेरी था कि अब क्या ये सीरीज बंद हो जाएगी? नहीं, ये सीरीज आपको 30 जून तक चलेगी। हाँ, मैं ये पॉसिबिलिटी देख रहा हूँ कि आपको 30 जून से पहले ये सारी वीडियो कंप्लीट, जो 30 दिन की आ, हमारी शेड्यूल है उस शेड्यूल को हम समय से पहले कंप्लीट कर दें, जो 30 हर दिन एक एक होने वाला है उसकी पॉसिबिलिटी मैं देख रहा हूँ। तो वो अगर पॉसिबल हो पाया तो मैं वो करके ज़रूर आपको कंप्लीट करा दूंगा। बट एनी how आपको जो शेड्यूल बनी हुई है वो सारी उतनी कंटेंट आपको मैं ज़रूर प्रोवाइड कराऊंगा। ठीक है, सो उसके लिए कोई आपको टेंशन लेने की बात नहीं है। और जो फिफ्ट आपको 15 डेज में क्या करना चाहिए उस पर मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ कि लास्ट 15 डेज में आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो उसको आप उसमें हम सारे इशूज़ को लेंगे। कुछ इशूज़ जो हैं जो हमारे Google फॉर्म में आए हैं, Google फॉर्म जो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे भी कुछ लोगों ने इशूज़ दिए हैं, कुछ इशूज़ रेज किए हैं, तो उन सब पे भी हम उसका भी उसकी भी बात करेंगे उस वीडियो में। तो जिनको और भी अगर कुछ पूछना है या बताना है वो आप जा करके वहाँ पे नोट डाउन कर दीजिए, सो डैट कि जिस दिन मैं वीडियो बनाऊँगा तो फिर मैं वो उन सब सारे पॉइंट्स को आपको कंसिडर करूँगा, उन सारे पॉइंट्स पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। So let's start this let's start this session, ठीक है। तो बारहवें दिन का और ये लास्ट पार्ट है current events and development issues issues का, ठीक है। इतना तो आपको जो मैंने कराई है, जो भी चीज़ में, चाहे आप अकाउंटेंसी में या सोशल सिक्योरिटी में या पॉपुलेशन हो गया, ग्लोबलाइजेशन हो गया, वो तो आपको बेसिक करनी ही है, क्योंकि वो सारी previous year question से हैं, नहीं तो एन सी ई आर टी के हैं। और ये करंट अफेयर्स में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं वो हमने लिए हैं, तो ये तो आपको करनी ही है। इसके बाद आपको जो भी करना होगा वो करना, ठीक है। So let's start the session. P D F आपको Telegram channel P Y Q underscore Pedia पे मिल गया होगा, ठीक है। तो आप वहाँ से pdf रिवीजन करें, बार बार रिवीजन करें, एक्सप्लेनेशन को भी इग्नोर मत करें। अगर मैं previous year question कर रहा हूँ तो आप सिर्फ previous year question में ये जानते हो कि इसका आंसर सी होगा डी होगा, उससे नहीं होगा। आपको हर एक पॉइंट समझना पड़ेगा, हर एक लाइन समझना पड़ेगा, ठीक है, वो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। सो पहला क्वेश्चन जो है हमारा वो इकोनॉमी पे है, और वो क्वेश्चन है consider the following statement regarding gilt funds. So gilt funds के बारे में पूछ रहा है। Now what is gilt fund? अब क्या है कि gilt funds are mutual funds that invest only in government securities. Gilt fund mutual funds होते हैं that invest only in government securities, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही है, गिल्ट फंड होता है एक म्यूचुअल फंड होता है जो सिर्फ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट करता है, ठीक है। और सिर्फ ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी या गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करता है, सो इन्वेस्टर का रिस्क कम होता है, क्योंकि इसमें सोवरेन गारंटी होती है, भारत सरकार की गारंटी होती है, है ना। तो वो इसमें क्रेडिट रिस्क जो होता है कम होता है। These funds are invested only for short term duration से लेस देन 91 डेज। बोल रहा है कि ये जो फंड होते हैं वो शॉर्ट शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए इन्वेस्ट किए जाते हैं, मतलब इक्यानवे दिन से कम के लिए किया जाता है। नहीं, इसमें है क्या कि ये जो फंड्स होते हैं गिल्ट फंड्स, वो सम कुछ तो शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, कुछ मीडियम के लिए होते हैं, कुछ लॉन्ग टर्म के लिए होते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए होते हैं, तो ये आपको ओनली फॉर शॉर्ट टर्म गलत हो गया। These are impacted by interest rate movement, ये इंटरेस्ट रेट मूवमेंट से ये होता है, बिल्कुल ठीक है, ये इस पे इंटरेस्ट रेट मूवमेंट का भी इम्पैक्ट पड़ता है, ठीक है, ठीक है। जैसे सारे फंड में सारी जितनी भी फंड्स होती हैं, बॉन्ड होती हैं, उन सब में इंटरेस्ट रेट रिस्क होता है, है ना, इनग्रेन इन देम। तो यहाँ पे भी जो है सो ये होगा। So these are impacted by interest rate movements. So आपका सेकेंड गलत हो गया, ठीक है, और फर्स्ट वन एंड थ्री सही हो गया। So one and three is right, ठीक है। इकोनॉमी जो पढ़े होंगे उनको ये पता होगा, आसान सा क्वेश्चन था, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है the concept of fall back liability, ये न्यूज में था, sometime seen seen in news is related to. तो ये फॉल बैक लायबिलिटी क्या था जो कुछ दिनों से न्यूज में चल रहा था।
ये क्या है कि फॉल बैक लायबिलिटी, ये अगर आप थोड़ा भी न्यूज़ देख रहे होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये ई कॉमर्स रूल के है। अब ई कॉमर्स रूल्स में फॉल बैक लायबिलिटी को डिफाइन किया गया है, ठीक है ना। This is the liability of a market place e commerce entity where एक a seller registered with such entity fails to deliver goods और services ordered by consumer due to negligent conduct, ठीक है ना। अब मान लीजिए कि किसी ने कुछ ऑर्डर किया, किसी जो कंज्यूमर ने कुछ आपको ऑर्डर किया, कोई गुड्स या सर्विस, है ना, और वो प्रोवाइड नहीं कर पाया। जैसे मान लीजिए कि अमेजन पे आप करते हो, ठीक है ना, सो वहाँ पे आप अगर जाते हो और वहाँ पे बहुत सारी सेलर्स होते हैं, ठीक है ना, और वो उस पर रजिस्टर्ड होते हैं। अब वो क्या किया कि आपने जो गुड्स और सर्विस ऑर्डर किया है ना, वो आपको नहीं आपको समय पे डिलीवर किया, ठीक है ना, तो वो इसका मतलब क्या हो गया कि वो अपनी, ठीक है ना, ड्यूटी को फुलफिल नहीं कर रहा है, क्लियर, जिसके कारण कंज्यूमर को लॉस हो रहा है। So fall back liability e commerce rule पे के से के कारण न्यूज में था, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन में सब कुछ लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि oil spills can be treated with bioremediation, है ना, bio remediation by using some species of, ये बड़ा न्यूज में रहता है बायो रेमेडिएशन। बायो रेमेडिएशन क्या होता है कि कुछ स्पेसिफिक माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म या प्लांट्स या कुछ मेटाबोलाइज, है ना, हट करके यूज करके हार्मफुल सब्सटेंस को हटाना, ठीक है। तो ये होता है बायो रेमेडिएशन। बायो रेमेडिएशन समझ गए, जैव उपचार, है ना। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म या कुछ प्लांट्स, है ना, को यूज करते हैं, ठीक है ना, to metabolise and remove harmful substances, ठीक है, हार्मफुल सब्सटेंसेस को हटाने के लिए। तो इसमें क्या क्या यूज होता है, बैक्टीरिया भी होता है यूज, आर्किया भी होता है, प्लांट्स भी होता है, फंगी भी होता है यूज, और एल्गी भी यूज होता है। तो इस सब को यूज करके आ, जो है आपको बायो रेमेडिएशन हो सकता है, जैव उपचार, ठीक है, क्लियर। तो ये आंसर हो गया डी। यह आपको एक्सप्लेनेशन दी हुई है। अगला क्वेश्चन है कि बायोल्यूमिनेसेंस क्या है। बायोल्यूमिनेसेंस, ये बायोल्यूमिनेसेंस क्या है? So bioluminescence is the property of a living organism to produce and emit light. जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उसकी वो प्रॉपर्टी जिससे कि वो लाइट को इमिट करता है, ठीक है। तो इसमें बता रहा है, ये बता दिया कि bioluminescence is the property of a living organism to produce and emit light. अब पूछ रहा है कि which of the following organism show the property of, कौन सी ऑर्गेनिज्म शो करती है? तो इसमें एनिमल्स भी शो करती है, प्लांट्स भी शो करती है, फंगी भी शो करती है और बैक्टीरिया भी शो करती है ये प्रॉपर्टी। तो आंसर क्या हो गया? D, one two three and four. So आपको पता होना चाहिए दो कुछ चीज़ें, बायोल्यूमिनेसेंस क्या होता है, इसके बाद अभी हम लोग पीछे पढ़े थे बायो रिमेडिएशन क्या होता है, तो ये दोनों टर्म आपको याद होना चाहिए, ठीक है।
ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला है, एक न्यूज में चल रहा था सुकापाइका नदी, सुकापाइका रिवर। सो सुकापाइका रिवर जो था वो किस नदी का से ओरिजिनेट होता है, है ना। So Sukapaika river recently seen in news originated from किस नदी से हो रहा है, तो एक छोटी सी नदी है, है ना। ये आपको अब ये सुकापाइका नदी एक छोटी सी नदी थी, वो क्या हो गया था कि बहुत साल पहले वो फ्लो कर रही थी, बट कुछ सालों, सत्तर सालों से, है ना, और वो फ्लो करना बंद हो गया। तो उसको रिवाइव करने के लिए उड़ीसा गवर्नमेंट जो है उस पर जो है सो वर्क कर रही है, ठीक है। तो ये जो नदी है ये ओरिजिनेट होती थी दूसरी नदी महानदी से, ठीक है। सो महानदी से ओरिजिनेट होती थी, ठीक है। इसको रिवाइवल के लिए उड़ीसा गवर्नमेंट वर्क कर रही है, इसलिए ये न्यूज में था, ठीक है। तो सुकापाइका नदी, रिवर महानदी, उड़ीसा, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement regarding self employed women association SEWA. SEWA के बारे में कुछ पूछ रहा है, सेल्फ एम्प्लॉयड विमेंस एसोसिएशन। तो सेवा क्या है? तो ये जो है एला भट्ट के द्वारा सेटअप किया गया था, ठीक है। एला भट्ट के द्वारा सेटअप किया गया था। कब किया गया था सेटअप? 1972 में। सो एला भट्ट के द्वारा 1972 में सेटअप किया गया था और ये टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन से ये बना था, है ना। और जो टेक्सटाइल लेवल एसोसिएशन था वो फाउंड किया था किसने? अनुसुईया साराभाई और महात्मा गांधी ने 1920 में ये टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन किया था, ठीक है। लेकिन 90 ये टेक्सटाइल एसोसिएशन किया था, बट ये रजिस्टर नहीं हुआ था 1972 तक, ठीक है ना। 1972 तक ये रजिस्टर नहीं हुआ था, ठीक है ना, क्योंकि जो इसके मेंबर्स थे, है ना, उसके कोई एम्प्लॉयर नहीं थे, ठीक है ना। तो उसको एम्प्लॉयर के नीचे जो काम करते हैं उसको वर्कर मानते थे। तो जब एम्प्लॉयर थे ही नहीं तो इनको रजिस्टर करने के लिए नहीं मिला। बट 1974 में सेवा बैंक एस्टेब्लिश किया गया था, जिससे कि जो छोटे छोटे लोन जो है पुअर वीमेन को देने के लिए ये किया गया था और उसको रिकॉग्नाइज किया था इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने माइक्रो फाइनेंस मूवमेंट के तहत में। समझ में आ गया? सेवा जो था वो वो वहाँ से निकला था टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन से। 1972 में ये फॉर्म्ड हुआ था। तो टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन जो था, जो 1920 में फॉर्म हुआ था, बट वो रजिस्टर नहीं कर पाए थे। रजिस्टर इसलिए नहीं कर पाए थे कि बोलता था कि भाई टेक्सटाइल का जो लेबर है उसका कोई एम्प्लॉयर तो है नहीं, है ना। तो जब एम्प्लॉयर है नहीं तो उसको वर्कर का की तरह देखा नहीं जाएगा, ठीक है। तो फिर सेवा बैंक स्टैब्लिश हुई थी 1974 में और वो लोन देती थी पुअर वीमेन को, और उसको आईएलओ ने रिकॉग्नाइज किया था as a micro finance movement. अब आप समझिए, SEWA is a trade union that promotes the right of low income low income independent employed female workers, ठीक है।
ठीक है, सो ये ट्रेड यूनियन हो गया, पहले बहुत 1972 तक नहीं कर पा रहे थे, फिर बाद में वो रजिस्टर हो गया। Clear. It is affiliated by the union ministry of labour and employment. ये यूनियन मिनिस्टर लेबर एम्प्लॉयमेंट के द्वारा एफिलिएटेड नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, तो ये हो गया गलत। Seva bank was establish to provide small loans to poor women, an initiative that was recognise by the ILO as a micro finance movement. बिल्कुल सही है। सो एला भट्ट ने किया था 1972 में। वैसे तो इसका ओरिजिन बहुत पहले है, बट ये रजिस्टर नहीं कर पा रहे थे। रजिस्टर क्यों नहीं कर पा रहे थे? क्योंकि इसमें कहते थे कि जो ये मेंबर हैं वो वर्कर में आएगा ही नहीं, क्योंकि ट्रेड यूनियन तभी बोलेंगे जब वर्कर्स होंगे, और वर्कर्स होने के लिए एम्प्लॉयर होना चाहिए, तो वो एम्प्लॉयर नहीं थे। ठीक है, so 1 and 3 is the right. आपको इतनी पता होना चाहिए, दैट्स मोर देन इनफ। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा, which of the following mission have the objective to ensure the return of humans to moon. अब ह्यूमंस को मून पे ले जाना है, ठीक है ना। निम्नलिखित में से किस मिशन का उद्देश्य चंद्रमा पर मानव की वापसी सुनिश्चित कराना है? चंद्रयान 3, इसमें मानव का कुछ बात नहीं था, ठीक है। सो इसमें कौन सा आंसर है? ये आर्टेमिस प्रोग्राम जो है, आर्टेमिस मिशन जो है, आर्टेमिस मिशन वो एक robotic and human moon exploration programme है, जो कौन कर रहा है? नासा, नासा और नासा के साथ साथ यूरोपियन स्पेस एजेंसी है, जापान स्पेस एजेंसी जाक्सा है और कैनेडियन स्पेस एजेंसी है। ये सब मिलकर के आर्टेमिस मिशन बना रहा है और ये चाहता है कि ह्यूमन के प्रेजेंस को फिर से मून पे ये आ, करे। ठीक है, क्लियर। सो आर्टेमिस प्रोग्राम आपका आंसर हो गया। ठीक है, ये पार्कर सोलर मिशन है, ठीक है, सूर्य के लिए है, वो आपको समझ में आ गया तो आंसर ये हो गया। सो इसका सी आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन है high burden to high impact initiative, ये किसने शुरू किया था? High burden to high impact initiative ये न्यूज में रहता है। सो किसने शुरू किया था? Elimination of novel corona virus in worst hit countries, plantation of native trees in degraded areas, initiative of W H O to reduce TB cases, initiative of W H O to reduce malaria cases in high burden countries. बिल्कुल, ये हाई बर्डन हाई इम्पैक्ट जो इनिशिएटिव है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लागू किया था और इन्होंने कि जो हाई मलेरिया बर्डन कंट्रीज हैं उसके उसमें इनिशिएटिव लाया था, ठीक है ना, मलेरिया को हटाने के लिए। तो ये जो है सो इसमें इंडिया का भी नाम था, ठीक है, सो इंडिया का भी इसमें नाम है। क्लियर, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, ये सुना है, carbon border adjustment mechanism is a plan to tax carbon intensive products such as iron and steel, cement, fertilizer, aluminium and electricity generation is propose. किसने किया है ये प्रपोज कि भाई कार्बन बॉर्डर एडजस्टमेंट मैकेनिज्म ये यूरोपियन यूनियन का प्लान है, यूरोपियन यूनियन का इन्होंने प्लान किया है कि जो भी टैक्स, जो कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट हैं जैसे कि आयरन हो गया, स्टील हो गया, सीमेंट हो गया, फर्टिलाइजर हो गया, एल्यूमिनियम हो गया या इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है, उस पर 2026 से फ्रॉम 2026 है इसमें क्या लगेंगे, टैक्स लगेगा।
ठीक है, इसमें टैक्स लगेगा। तो कौन किया है? यूरोपियन यूनियन, ठीक है। ये 2021 में आया था और इन्होंने कहा था कि पाँच साल के बाद इन सारी चीज़ों पे जो स्टील हो गया, आयरन हो गया, सीमेंट हो गया, फर्टिलाइजर, एल्युमिनियम, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, ये सब प्रोडक्ट जो होंगे जो कार्बन इंटेंसिव प्रोडक्ट है, ठीक है ना, तो उस पर क्या लगेगा, आपको टैक्स लगेगा 2026 से। तो ये आपको न्यूज में था, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है नो मनी फॉर टेरर, ये कॉन्फ्रेंस हुआ है, ये किसका इनिशिएटिव है? नो मनी फॉर टेरर, ये इसलिए न्यूज में है कि इंडिया जो है, जो N F no money for terror, ये जो थर्ड इसका ये हुआ है, ठीक है, सो थर्ड जो कॉन्फ्रेंस हुआ है, थर्ड कॉन्फ्रेंस उसको इंडिया ने, इंडिया हो, इंडिया उसमें हेड है, ठीक है ना। So India hosted the third no money for terror conference, और ये इंडिया ने प्रपोज किया है कि इसकी एक परमानेंट सेक्रेटरीट होना चाहिए, है ना, इसकी एक मिनिस्टेरियल बॉडी भी होनी चाहिए कि इसमें क्या होगा कि focus on countering and financing of terrorism, है ना, तो जो टेररिज्म को फाइनेंस करते हैं वो सब चीज़ पे फोकस करना है, ठीक है। ये एन एम एफ टी जो है वो स्टार्ट हुआ था 2018 में, है ना, और ये जो आ, किसका इनिशिएटिव था? फ्रेंच गवर्नमेंट का। किसका है? फ्रेंच गवर्नमेंट की इनिशिएटिव से ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है, ठीक है। और ये जो है, ठीक है, तो इसका क्या आंसर हो गया? None of the above. Clear? So आपको नो मनी फॉर टेरर ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि इसकी प्रेसिडेंसी इंडिया के पास में है, इंडिया ने ये होस्ट किया था और इन्होंने इंडिया ने प्रपोज किया था कि एक परमानेंट सेक्रेटरीट होना चाहिए नो मनी फॉर टेरर के लिए। अब एक क्वेश्चन है partial protection against double jeopardy, ये आपने पढ़ा होगा पॉलिटी में, डबल जियोपार्डी, ठीक है ना, दोहरी जोखिम के खिलाफ आंशिक सुरक्षा कौन प्रोवाइड प्रोवाइड करता है? Judicial convention, fundamental right, provision under CrPC, none of the above. क्या होगा? Article article 22 20 subsection 2 क्या कहता है कि no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than one. एक ही अपराध के लिए, है ना, एक बार से ज़्यादा सजा नहीं मिल सकता है। लेकिन इसमें एडमिनिस्ट्रेशन वाला अगर डिसिप्लिन, कुछ एडमिनिस्ट्रेशन हो गई, आप नौकरी करते हो, वहाँ पे आपको नौकरी से निकाल दिया गया, है ना, वो आप बोलोगे कि अब तो मुझे सज़ा मिल गया, उसको सज़ा नहीं माना जाता है। सो डिसिप्लिनरी एक्शन पे अगर कुछ ऑफिस में हुआ है, वो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शन है, तो उस पर उसको सज़ा में कंसिडर नहीं किया जाएगा। क्लियर? सो डबल जियोपार्डी जो है हमारा फंडामेंटल राइट आर्टिकल 20 सबसेक्शन 2 में लिखा हुआ है कि कोई भी पर्सन को, है ना, एक ही ऑफेंस के लिए एक बार से ज़्यादा सज़ा नहीं मिल सकता है, ठीक है। So a partial protection against double jeopardy is a fundamental right, ये आपको एक्सप्लेनेशन है, ये न्यूज में था। अब in India which of the following are used for crop residue management, है ना, फसल अवशेष प्रबंधन, है ना, ठीक है। तो बहुत सारे जो फार्मर्स हैं वो इसलिए न्यूज में था कि वो लोग क्या कर रहे थे कि जो पैडी का जो स्टबल्स वगैरह थे, है ना, अवशेष जो थे, उसको वो आ, जला नहीं रहे थे और उसको कर क्या कर रहे थे, आ, ठीक है, तो इसका आपको ये तीन मशीन है, one is a happy seeder, one is a smart seeder और one is a super seeder. ये है, बट फिर भी लोग फार्मर जो हैं ज़्यादातर उसको मशीन को यूज करने से ज़्यादा और वो पार्शियल बर्निंग को यूज करते हैं, ठीक है ना, कि मतलब आधा जला करके और फिर वो उसका यूज करते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये जो तीनों हैं वो आपको क्रॉप रेसिड्यू मैनेजमेंट का है, ठीक है ना, फसल होने के बाद जो रेसिड्यू अवशेष बन जाता है उसके लिए, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन में सब कुछ लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि गुज्जर्स और बकरेवाल, है ना, गुर्जर और बकरवाल, ये जो है नोमैडिक कम्युनिटी है वो कहाँ की है, ठीक है। सो गुज्जर और बकरवाल जो है नोमैडिक कम्युनिटी है जम्मू एंड कश्मीर का, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ये आपको न्यूज में था। अगला है केकी मिस्त्री कमेटी, ये न्यूज में था। केकी मिस्त्री कमेटी ये क्या है? So Keki Mistry committee that was recently in news was related to, ये किस चीज़ से रिलेटेड है? सो केकी मिस्त्री जो कमेटी है वो किया था किसने? Armed forces special power act, GM crops in India, review the share buyback regulation, reform in the criminal. बिल्कुल ये जो है सेबी ने किया था to review the share buyback regulation. इतना आपको याद रखना है इसमें, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। किसने किया था? सेबी ने। केकी मिस्त्री कमेटी, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि which of the following pairs are correctly match, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ब्लैक हाइड्रोजन, पिंक हाइड्रोजन और ग्रे हाइड्रोजन, ये सब आपको पता होना चाहिए। ब्लैक हाइड्रोजन जो होता है वो produce by fossil fuel, fossil fuel से जो होगा वो ब्लैक हाइड्रोजन, तो ये सही हो गया। पिंक हाइड्रोजन जो होता है, ग्रीन हाइड्रोजन जो होता है वो ग्रीन हाइड्रोजन जो होता है वो नेचुरल गैस से होता है। So green hydrogen is grey hydrogen जो होता है वो नेचुरल गैस से होता है। Grey hydrogen is produce from the natural natural gas. और पिंक हाइड्रोजन क्या होता है? वो होता है pink hydrogen produce through electrolysis but using energy from the nuclear power source. तो ये आपको हो गया आंसर। तो एक ही मैच कर रहा है, so one only is the answer, ठीक है, ओके। तो ये आपको याद रखना है कि ब्लैक हाइड्रोजन क्या होता है, पिंक हाइड्रोजन क्या होता है और ग्रे हाइड्रोजन क्या होता है, ठीक है, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन में सब कुछ दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन जो है ये है आपको ताल छापर ब्लैक बक सेंचुरी कहाँ पे है? That was seen recently, that was recently seen in the news, वो कहाँ पे है? ताल छापर है ना, ब्लैक बक सेंचुरी ये कहाँ पे है? तो ये आपको ताल छापर ब्लैक बक सेंचुरी जो है राजस्थान के चूरू डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ पे अराउंड अराउंड आपको 4000 ब्लैक बक्स रहते हैं, है ना, और बाकी जो स्पेसीज रहते हैं रैप्टर्स वगैरह के वो तो रहते ही हैं। तो ब्लैक ताल चापर ब्लैक बक सेंचुरी कहाँ पे है? राजस्थान। ये न्यूज में इसलिए था कि स्टेट गवर्नमेंट इसकी इको सेंसिटिव जोन को कम करने की कम करना के मूव प्रपोज किया था, ठीक है। So Rajasthan is the answer, ये एक्सप्लेनेशन।
एक ये न्यूज में था कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 जो आया था वो क्या गारंटी करती है, कौन से right, right to choose, right to heard, right to inform, to be informed, right to safety. ये जो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 2019 था, ये जो है ये कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को रिप्लेस किया था। और इसमें क्या है, कंज्यूमर को गारंटी है इसके तहत right to safety, right to safety है। और ये तो चारों है ही, right to choose, right to be heard, right to be informed, right to safety, इसके साथ साथ right to, right to seek redressal है ना, ये भी है। और right to consumer education, consumer education, ये है। इतने जो ये छः जो हैं टोटल राइट्स दिया हुआ है जो कंज्यूमर के राइट्स है। क्लियर? तो ये आपके आंसर हो गए 1 2 3 एंड 4, ये आपको एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि semi automated offside technology recently seen in news, वो किस चीज़ के लिए यूज होता है? सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी ये किस चीज़ के लिए न्यूज होती है, न्यूज में थी। ये फीफा वर्ल्ड कप अभी हुआ था तो फीफा ने ये लॉन्च किया था सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी इस वर्ल्ड कप में। और इसमें क्या है कि 12 डेडिकेटेड ट्रैकिंग कैमराज इन्होंने माउंट किया था, है ना, स्टेडियम के रूप पे कि टू ट्रैक द बॉल, है ना। और ये जो है सो इसमें 29 डाटा कलेक्शन पॉइंट था, है ना। तो ये आपको बस इतना याद रखना है कि सेमी ऑटोमेटेड ऑफसाइड टेक्नोलॉजी जो है वो फीफा ने इंप्लीमेंट किया था, इसलिए ये न्यूज़ में था। तो ये रिलेटेड है फुटबॉल से, ठीक। ये आपको एक्सप्लेनेशन है कि the ball and up to 29 data point for each individual player 50 times per second calculating their exact position on the pitch. कुछ भी गड़बड़ ना हो इसके लिए, है ना। अगला है कि recently the term triple test was seen in the news in light of Allahabad High Court order to the Uttar Pradesh government. The term triple test is used in, triple test का यूज क्यों होता है, ट्रिपल टेस्ट क्या है? अभी क्या हुआ था कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने ये उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को ये कहा था कि जो अर्बन वड की अर्बन वड लोकल बॉडी की जो इलेक्शन हो रही हो रही थी, है ना, तो उसमें ओबीसी के रिजर्वेशन पे बात चल रहा था, ठीक है, तो वो इलेक्शन को रोका गया था। तो ट्रिपल टेस्ट है क्या? सो ट्रिपल टेस्ट क्या होता है कि इसमें क्या है कि गवर्नमेंट को ओबीसी को रिजर्वेशन के लिए देने के लिए तीन टास्क ये करना पड़ता है फॉर्म, तीन टा, three task for finalising of reservation to the OBC ji OBC in the local bodies, ठीक है। उसमें क्या क्या है, पहले आपको एक डेडिकेटेड कमीशन बनाना पड़ेगा, ठीक है, वो आपको रिग्रेस इंक्वायरी करेगा, ठीक है ना, कि कित that the nature and implication of backward in local bodies, ठीक है ना, किस तरह से करना है। इसके बाद प्रोपोर्शन ऑफ रिजर्वेशन क्या होगा लोकल बॉडी में, है ना, वो कमीशन रिकमेंड करेगा। और reservation of S C S T इसका जो है 50% से ज़्यादा ना हो। पहला चीज़ क्या करेगा, एक इंक्वायरी कमीशन बिठाया जाएगा, है ना। दूसरा क्या करेगा, उसमें कितना प्रोपोर्शन का रिजर्वेशन होना है वो करेगा। और तीसरा क्या है कि ध्यान देना है कि 50% से ज़्यादा सीट नहीं होना चाहिए S C S T O B C मिला करके, ठीक है। और ये सुप्रीम कोर्ट ने Vikas Kishan Rao Gawali versus state of Maharashtra में ये 2021 में ट्रिपल टेस्ट दिया था, ठीक है। सो इसमें लोकल वजी में, लोकल बॉडीज में ओबीसी के रिजर्वेशन के लिए ट्रिपल टेस्ट न्यूज में था, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन में सब कुछ लिखा हुआ है। अगला क्वेश्चन है, consider the following statement regarding the pilgrimage site Unakoti. Unakoti news में है। अब उनाकोटी है क्या? ये उनाकोटी को हम लोग क्या बोलते हैं, अंगो-, Angkor Wat of the north east भी बोलते हैं। Unakoti located in Tripura is famously known as the Angkor, Angkor Wat of the north east, ठीक है ना। सो उनाकोटी जो है इसको बोला जाता है Angkor Wat of north east, और ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज टैग लेने का, लेने का चाह रहा है। और इसमें गवर्नमेंट ने और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने दोनों जो है इसमें बहुत सारी चीज़ें जो वहाँ पे सेवाइट रॉक क्रेविंग सब हैं उसको बहुत ज़्यादा को प्रिजर्व किया है, है ना। और सेंटर भी अप्रोच किया है यूनेस्को के पास में कि भाई इसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, अ, घोषित कर दो, ठीक है, ठीक है। तो ये आपको त्रिपुरा में है, बिल्कुल सही है। It has Shaivite rock carving figures and images of god and goddess, बिल्कुल सही है। It has been recognise as a, नहीं रिकॉग्नाइज अभी हुआ नहीं है, इसके लिए सेंटर ने अप्रूव किया, अ, अ, ये यूनेस्को के पास गया है कि भाई इसको अप्रूव कर दो, ठीक है। So the answer is 1 and 2। तो आपको उनाकोटी त्रिपुरा में है, इतना याद रखना है, और उसको Angkor Wat of the north east बोलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि हर घर गंगा जल project that aims to provide Ganga water on tap in the parched area of the state was launched by which state, है ना। किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया जहाँ पे, अ, पार्च्ड एरियाज हैं स्टेट का, सूखा एरिया, वहाँ पे गंगा जल हर जगह पहुँचेगा। तो ये आपको बिहार गवर्नमेंट ने स्टार्ट किया है। बिहार गवर्नमेंट की एक स्कीम है, है ना, और ये राजगीर में लॉन्च किया गया है, राजगीर में, राजगीर में लॉन्च हुआ है। और बिहार गवर्नमेंट की एक स्कीम है, उसका नाम है जल जीवन हरियाली, और इस जल जीवन हरियाली स्कीम के तहत ये जो है सो हर घर गंगा जल इसमें आया है, ठीक है। और, अ, इसमें आपको गंगा के जो एक्सेस वाटर है उसको आपको ले जाएंगे तो इरिगेशन में बेनिफिट होगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा, बिहार गवर्नमेंट, इतना याद रखिए। अगला क्वेश्चन है कि which of the following disease can be cause through biological warfare, जो जैविक युद्ध होता है उससे कौन-कौन सी बीमारी हो सकती है। So one is anthrax, botulism, smallpox और प्लेग, ठीक है, ठीक है। तो इसमें से कौन सा हो सकता है बायोलॉजिकल वारफेयर के कारण होगा? तो दो चीज़ें होती है, एक होती है बायो टेररिज्म, क्या होती है बायो टेररिज्म, और एक होता है बायो टेररिस्ट, मतलब समझ गए होंगे दोनों का, ठीक है। सो बायो टेररिज्म क्या होता है, ये एक एजेंट्स होते हैं, है ना, कोई पैथोजेनिक, अ, ऑर्गेनिज्म है, है ना, या कोई टॉक्सिन है, बायोलॉजिकल टॉक्सिन, जो कि यूज किया जाता है To produce death and disease की, कि ह्यूमन में डिजीज हो जाए कोई भी, ठीक है ना, किसी ह्यूमन में, किसी एनिमल में या प्लांट्स में, उसको बोलते हैं कि वो कोई ऐसी आपको कोई पैथन, पैथोजन छोड़ देगा या कोई टॉक्सिन ऐसा छोड़ देगा जिससे कि आ, किसी का डेथ हो जाए, है ना, या कोई बीमारी हो जाए ह्यूमंस में, ठीक है ना। सो वो हो जाता है बायोटेररिज्म, इसको बोलते हैं जैविक युद्ध। अब क्या है कि बायोटेररिस्ट, बायोटेररिस्ट जो होता है वो किसी जो अटैक है ना वो किसी पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म के तहत होता है, से होता है, वो आपको बोलते हैं बायोटेररिस्ट, ठीक है ना, क्लियर। सो बायोटेररिस्ट और बायोटेररिज्म, टेररिस्ट और टेररिज्म क्या आप समझ जाइए। अब इसमें क्या है, इसमें जो ज़्यादा चांस होती है वो होती है एंथ्रेक्स होने की, इसके बाद बॉटुलिज्म की, बिल्कुल, स्मॉल पॉक्स, प्लेग, है ना। इसके बाद अभी आपने एक मूवी देखी होगी, वहाँ पे स्मॉल पॉक्स का है फैलाने के लिए, कौन सी मूवी थी, शाहरुख खान की कोई मूवी थी, देख, है ना। ये है एक तुलारामिया होता है, है ना, तुलारेमिया, और, और भी हेमोरेजिक फीवर्स होते हैं, हाँ जी, है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं जो बायोलॉजिकल वॉरफेयर से हो सकती है उससे, क्लियर। अब बायोटेररिज्म समझ गए आप, तो आंसर क्या हो जाएगा, वन टू थ्री एंड फोर, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है कि द इंडिया डेवलपमेंट रिपोर्ट। अब इंडिया डेवलपमेंट रिपोर्ट आप सीधे सोचोगे कि इंडिया डेवलपमेंट रिपोर्ट है तो नीति आयोग कर रहा होगा या रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, लेकिन इंडिया डेवलपमेंट रिपोर्ट, रिपोर्ट ये तैयार करती है वर्ल्ड बैंक, है ना। कौन करती है? वर्ल्ड बैंक। और इन्होंने कहा है कि जो इंडिया के ग्रोथ है, है ना, और sixty nine, six point nine percent होने की फॉरकास्ट किया है इसने, ठीक है। सो ये India development report World Bank, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, यांगस्ते रीजन अभी न्यूज में था, यांगस्ते रीजन ये कहाँ पे है, ठीक है ना। सो यांगस्ते जो है वो तवांग सेक्टर, तवांग सेक्टर में है, है ना। कहाँ तवांग सेक्टर? अरुणाचल प्रदेश, ठीक है ना। सो अरुणाचल प्रदेश में ये यांगस्टे रीजन है, ठीक है ना। ये चाइनीज जो ट्रूप्स होते हैं उनके द्वारा बार बार टारगेट, टारगेट किया जाता है, और तो इसलिए ये न्यूज़ है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे, है ना, ठीक है। सो अरुणाचल प्रदेश आंसर है। अगला है कि Bazball method that was recently news related to which, ये बाजबॉल मेथड क्या है और किस चीज़ के लिए न्यूज़ में था? तो ये बाजबॉल मेथड जो है वो आपको ये क्रिकेट के लिए न्यूज़ में था, क्रिकेट से रिलेटेड है, ठीक है। ये है कि आ, तो ये जो बाजबॉल मेथड है ये क्रिकेट से रिलेटेड है, और क्रिकेट से रिलेटेड कैसे है मैं आपको बता देता हूँ। ये एक नया टेक्निक है जो मतलब कि शुरू से शुरू से लोग सोचते आ रहे हैं कि जो टेस्ट क्रिकेट होगा तो वहाँ पे क्या है कि डिफेंसिव टेक्निक से खेलना है, ठीक है ना, आराम आराम से खेलना है। बट ये बाजबॉल टेक्निक, बाजबॉल टेक्निक कहता है कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, विकेट तो गिरेगा ही, आप जाओ और जो बॉल आपको मारने वाला लगता है उसको आप मारो। तो जो क्रिकेट की लॉन्ग स्टैंडिंग एजम्पशन ऐसा था कि कैसे खेलना है, उसको बैटिंग के अप्रोच को उसको चेंज करने के लिए है, ठीक है ना, कि आप स्कोर करो, है ना। ये नहीं कि आपको अगर कोई आ, एक जैसे मान लेते हैं कि आप आउट होने से पहले आप ऐसा ना करो कि आउट हो जाओ, आप जाओ और रन बनाओ, ऐसा कुछ नहीं है कि टेस्ट क्रिकेट है तो उसको आराम से ही खेलना है। ये बाजबॉल मेथड है, इतना ज़्यादा आपको समझ में याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आप इसमें देख सकते हैं कि ये न्यूज़ में इसलिए था कि ब्रेंडन मैकुलम जो है, है ना, वो बोला था instead of trying to preserve wickets directed the English player to go for it scoring as quickly as possible, है ना, क्लियर। तो ये आपको ऑप्शन हो गया। Which of the following statement best describe the term fiscal profligacy. अब एक दो चीज़ें होती हैं, एक होती है फिस्कल प्रोफिलगेसी और एक होती है फिस्कल प्रूडेंस, है ना। तो फिस्कल प्रूडेंस क्या होता है? सो फिस्कल प्रूडेंस जो होता है ये भी बहुत न्यूज़ में रहता है, प्रोफिलगेसी। सो फिस्कल प्रूडेंस क्या होता है मैं आपको पहले बता दूं क्योंकि ये ability of government to sustain smooth monetary operation and long standing fiscal condition. ये ability of government to sustain, ability of government to sustain, ठीक है ना, ये गवर्नमेंट की कितना तक सस्टेन कर पाएगी गवर्नमेंट, कितनी फिस्कल कंडीशन को। तो ये तो हो गया फिस्कल प्रूडेंस। और एक होता है फिस्कल प्रोफिलगेसी। सो फिस्कल प्रो, आप प्रोफिलगेसी अगर हिंदी देखोगे, हिंदी आती होगी तो आप देख लीजिए राजकोषीय अपव्यय, है ना, अपव्यय। अब ये क्या है कि जैसे मान लीजिए फिस्कल प्रूडेंस का जस्ट अपोजिट हो गया फिस्कल प्रोफिलगेसी। इसमें तो है कि आपके पास में एबिलिटी है कि आप आराम से कंडीशन को, फिस्कल कंडीशन को आप आराम से लॉन्ग टर्म में ठीक रख सकते हो। फिस्कल प्रोफिलगेसी इसलिए न्यूज में है कि गवर्नमेंट जो है वो आ, पैसे ऐसे खर्च कर रही है, है ना, और कि वो वेस्ट हो रहा है एक तरह से, मतलब वाइज डिसीजन नहीं है, है ना। तो उसमें क्या हो गया कि उसकी जो कॉस्ट ऑफ फिस्कल प्रोफिलगेसी है स्टेट का वो बहुत ह्यूज होता जा रहा है। जैसे कि मान लीजिए कि फ्री में चीज़ें दे रही है, है ना। तो द एक्ट ऑफ स्पेंडिंग, आपकी इनकम जितनी है उसके अनुसार से खर्च करो, आपके इनकम से ज़्यादा आप खर्च कर रहे हो, दैट्स अ फिस्कल प्रोफिलगेसी, राजकोषीय अपव्यय, जो नहीं करना वो कर रहे हो। तो ये हो गया the act of spending money in a way that is not wise, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि ब्लैक सी, देखो ब्लैक सी न्यूज में रहेगा और ब्लैक सी के बारे में आपको सारा कुछ पता होना चाहिए। So the Black Sea is a marginal Mediterranean sea of the Atlantic Ocean lying between Europe and Asia. तो ये बिल्कुल सही है, हम लोग डायग्राम अभी देखेंगे। दानूबे रिवर, दानीपर रिवर, है ना, ठीक है। इसके बाद Colorado river drains into the, ये सारी ब्लैक सी में ड्रेन करती है, ठीक है। तो नहीं, ऐसा नहीं है। Russia, Turkey, Ukraine borders Black Sea. देखो ब्लैक सी का तो आपको ये पता होना चाहिए बॉर्डर कौन कौन कर रही है, ठीक है। अब आप इसमें जो क्वेश्चन है, सो आप देख लीजिए ये ब्लैक सी है, ठीक है। सो ब्लैक सी है ये, और इसमें आपको क्या बोला था कि कोलोराडो रिवर जो है वो यूएस में है, है ना, यूएस और नॉर्दर्न मैक्सिको के बीच में है, उधर है कोलोराडो रिवर। सो इसमें जो हमको बोला है कि कोलोराडो रिवर जो है वो ब्लैक सी में जाती है, सो वो तो होगा ही नहीं, तो इसीलिए ये ऑप्शन कट जा रहा है, ठीक है। इसमें आपको दानुबे हो गए हैं, दिनीपर हो गए हैं और डॉन, ये तीन नदी दानुबे, नीपर और डॉन, ये जो है सो ड्रेन्स ब्लैक सी में करती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसके बाद ये किसके किसके हैं, देखो आप, बुल्गारिया है, है ना, बुल्गारिया है, फिर आपको इसमें और कौन कौन सा है सो देख लीजिए, रसिया है, है ना, यूक्रेन है, इसके बाद कौन है, आ, तुर्की है, इसके बाद कौन है आप देख लीजिए, इसमें ब्लैक सी में बुल्गारिया, जॉर्जिया होगा कहीं पे, ठीक है, जॉर्जिया है कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ये जॉर्जिया है, है ना, जॉर्जिया हो गया। इसके बाद रोमानिया हो गया, रोमानिया है, रोमानिया इसमें है। सो कौन कौन हो गया, Bulgaria, Georgia, Bulgaria, Romania, Ukraine, Russia, Georgia और तुर्की, ये ब्लैक सी के हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसमें अगर क्वेश्चन पूछे तो आप कहीं से भी बना देंगे। इसमें कौन कौन सी नदी है, मैंने बता दिया था कि मेजर रिवर जो है वो दानुबे है, है ना, मेजर रिवर जो है वो दानुबे है, नीपर है और डॉन है, ये तीन नदी है। और जो कोलारेडो को, कोलोराडो रिवर की बात किया है इस क्वेश्चन में, वो कोलोराडो रिवर जो है वो है is a major river in the south western United State and Mexico, United State और मैक्सिको में ये रिवर है। तो मुझे लगता है ये आप समझ में होंगे। और ये जो है ब्लैक सी जो है वो मार्जिनल मेडिटेरेनियन सी है ऑफ द अटलांटिक ओशियन, जो यूरोप, यूरोप और एशिया के बीच में है, ठीक है। सो यूरोप और एशिया के बीच में है, समझ में आ गया आपको। तो ये आपको आंसर क्या हो जाएगा, वन एंड थ्री। अगला क्वेश्चन है कि पाइनएप्पल एक्सप्रेस ये न्यूज में था। So what is pineapple express? Pine pineapple express आपको अगर आप थोड़ा सा समझिए तो this is a atmospheric phenomena. इसको सब ज़्यादा मैं आपको समझाऊंगा उससे कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, बट जो फॉरेकास्टर, वेदर फॉरेकास्टर्स वगैरह था वो उन्होंने कहा था कि जो, जो कैलिफोर्निया में रेन आ रही है, बारिश होने वाली है, वो पाइनएप्पल एक्सप्रेस के कारण आ रही है, ठीक है। So this is a atmospheric, common atmospheric phenomena, है ना, और जिसके कारण आपको जो है सो बारिश होती है। तो आप इससे ज़्यादा याद नहीं रखें, बाकी अगर आपको इसमें होगा कि और भी चीज़ जाने तो आपको एक्सप्लेनेशन में बहुत भर भर के दी हुई है, ठीक है। वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो है स्कीम है वो किस चीज़ के लिए था? वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम ये 2022-2023 में नया अनाउंस हुआ है, तो इंपॉर्टेंट है। ये 2022-23 में ये स्कीम वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम आया था और इसमें था कि इंफ्रास्ट्रक्चर विलेज का जो इंडिया के बॉर्डर पे जो विलेज है, है ना, उसके इंफ्रास्ट्रक्चर को आपको इन्हेंस करना है, ठीक है ना। जैसे जो चाइना के साथ में है, है ना, जैसे हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, तो इन सब के बॉर्डर पे ये क्या करना है, आपको विलेज के इंफ्रास्ट्रक्चर को अच्छा करना है, इसीलिए vibrant village programme. So sustainable placement of the rural poor youth, improve watershed management practices to help farmers become more resilient to climate change, develop urban cluster across rural areas in India, Enhance infrastructure in village along India's northern border, है ना, चाइना के साथ जो भी बॉर्डर है वहाँ पे आपको इंफ्रास्ट्रक्चर, जो हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और अरुणाचल प्रदेश में आपको इंफ्रास्ट्रक्चर की बात हो रही है। सो आंसर हो गया डी। अगला है कि वाई आर बैक्टीरियोफेजेज, ये सब बहुत टर्म जो है सो न्यूज में है, seen as possible therapy, bacteriophage को possible therapy against multi drug resistant strain of many bacteria. तो बैक्टीरियोफेजेज को एक पॉसिबल थेरेपी की तरह माना गया हुआ है। अब इसमें पूछ रहा है कि बैक्टीरियोफेजेज है क्या। ये एक तरह का वायरस है जो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट करता है, है ना। सो बैक्टीरियोफेज का मतलब ही होता है बैक्टीरिया ईटर, जो बैक्टीरिया को खाता है, ठीक है। सो दीज आर, है ना, ubiquitous viruses found wherever bacteria exist and can kill bacteria, bacteria को खाता है, ठीक है। सो बैक्टीरियोफेज का मतलब क्या हो गया, बैक्टीरिया ईटर। तो पहला तो आपका हो गया सही। दूसरा है they do not contain any RNA और DNA and thus can not be infected by bacteria. ये कोई भी आरएनए और डीएनए नहीं रखता है, इसके कारण आ, जो है सो बैक्टीरिया से this can not be, bacteria से वो इन्फेक्ट नहीं होता। गलत बात है, ये आरएनए और डीएनए में रहता तो है, लेकिन उसके अराउंड में एक प्रोटीन कैप्सूल लगी होती है, है ना, ठीक है। तो इस कारण से वो surrounded by a protein structure, जिसके कारण से उसको बैक्टीरिया का इफेक्ट नहीं होता है। सो आरएनए डीएनए जीनोम तो होता है, लेकिन उसके चारों तरफ प्रोटीन स्ट्रक्चर एक होती है जिसके कारण वो नहीं होता है, ठीक है ना। सो इसलिए इसको बैक्टीरिया का इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो ये नॉट कंटेन एनी आरएनए गलत हो गया, so one only is the answer, ठीक है। ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है non nuclear aggression agreement is a bilateral agreement between. Non nuclear aggression agreement जो है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ था, ठीक है ना। और ये इसलिए हुआ था, ठीक है ना, कि रिडक्शन ऑफ न्यूक्लियर आर्म्स, है ना, और ये था कि भाई हम लोग रिडक्शन जो न्यूक्लियर आर्म है वो कम करेंगे, लिमिट करेंगे, और अब एक दूसरे को अटैक नहीं करेंगे, इसका प्लेज लिया था, है ना, ठीक है, clear. So India and Pakistan, clear. तो ये आप समझ जाइए, ये आपको एक्सप्लेनेशन बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है, आप देख सकते हो। Starting in January 1992, India and Pakistan have annually exchanged list of their respective military and civilian nuclear related facility. बिरानवे से अभी तक हर साल इंडिया और पाकिस्तान एनुअली हर साल एक्सचेंज करता है कि हमारे पास कितना न्यूक्लियर रिलेटेड फैसिलिटीज है, ठीक है। तो ये भी आपको सिविल सर्विसेज में कभी पूछा हुआ था। Which of the following statement describe the Wassenaar agreement. तो बस आप इतना पता रखिए कि वासेनार एग्रीमेंट क्या था, ये वॉलंटरी एक्सपोर्ट कंट्रोल रिजीम है, एक्सपोर्ट कंट्रोल रेजिम, ठीक है। सो आपको ये समझ में आ गया होगा, ये 1996 में बना था, इसमें 42 मेंबर हैं टोटल, जो अपना वो एक्सचेंज इंफॉर्मेशन और transfer of conventional weapon and, uh, dual use goods and technology. तो जितने भी वीपन का ट्रांसफ़र वगैरह होता है उसमें इंफॉर्मेशन का ये, uh, क्या कहते हैं, इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करते हैं। ड्यूअल यूज ये होता है कि एबिलिटी ऑफ गुड्स और technology to be used for multiple purpose. Dual use का मतलब हो गया कि जो गुड्स का ट्रांस, ड्यूअल यूज गुड्स मतलब वो गुड्स जिसकी एबिलिटी है कि वो कोई गुड्स या टेक्नोलॉजी जिसकी एबिलिटी है कि वो एक से ज़्यादा चीज़ों के लिए यूज हो सकता है, है ना, कि पीसफुल भी यूज हो सकता है और मिलिट्री भी यूज हो सकता है। अब आप सोचिए गन, तो गन का यूज तो अगर पीसफुल भी हो सकता है, दिखा करके आप काम चल जाएगा, और ऐसा भी हो सकता है कि उससे आप गलत फ़ायदा उठा लोगे। और वासेनार एग्रीमेंट जो होता है उसका सेक्रेटरीट कहाँ पे है? वियना में है। कहाँ पे है? वियना में, है ना। वियना कहाँ पे है? ऑस्ट्रिया। और इंडिया इसका मेंबर बना है एक्सपोर्ट कंट्रोल रिजिम का, ये वीपन वाला है 2017 में। अब, अब इससे क्वेश्चन बनाते हैं, which of the following statement describe the Wassenaar agreement? International commercial dispute settlement agreement गलत, डिजास्टर रिस्क रिडक्शन ट्रीटी गलत, एक्सपोर्ट कंट्रोल, एक्सपोर्ट कंट्रोल फॉर कन्वेंशियल, है ना, पारंपरिक, है ना, कन्वेंशियल मतलब पारंपरिक arms and dual use goods and technology. Dual use का मतलब समझ गए, वैसे गुड्स जो मतलब कि उस खतरनाक भी हो सकता है और पीसफुल चीज़ों में भी यूज हो सकता है, ठीक है, मिलिट्री के लिए यूज हो जाएगा, है ना। तो ये आपको एक्सप्लेनेशन हो गया। टाइटल 42 ये न्यूज में चल रहा था। टाइटल 42 क्या है? सो टाइटल 42 इमिग्रेशन पॉलिसी है, recently seen in news, implemented by United State of America. जो कोविड नाइन्टीन हुआ था, है ना, तो उसमें रिस्ट्रिक्शन लगाया गया था, है ना, कि जो माइग्रेंट्स था, जो निकारागुआ से, क्यूबा से, हैती से, ये जो है सो यूएस मैक्सिको बॉर्डर को क्रॉस करते पाया गया था, तो उसको फिर से दोबारा भेज दिया गया था, ठीक है ना। तो ये आपको इमिग्रेशन पॉलिसी यूनाइटेड स्टेट ने लाया था, ठीक है। आप देख सकते हो, to expel migrants from Nicaragua, Cuba and Haiti caught crossing the US Mexico border back to Mexico, उसको फिर से मैक्सिको भेजने के लिए। क्लियर। स्प्रिंग रिवॉल्यूशन जो रिसेंट टाइम्स में न्यूज में था वो क्या है, किस चीज़ से रिलेटेड है spring revolution? So spring revolution जो होगा ये आपको म्यांमार में चल रहा था। म्यांमार में स्प्रिंग रिवॉल्यूशन किसको बोल रहे थे कि जैसे कि वहाँ पे मिलिट्री टेक ओवर जो बैटल को कर लिया, ठीक है, तो जो प्रो डेमोक्रेसी फोर्सेज थे वहाँ पे म्यांमार में और मिलिट्री दोनों के बीच में जो लड़ाई हुआ था, और उसके कुछ दिन के सख्ता पल, तख्ता पलट कोप के बाद, कुछ दिन के तख्ता पलट होने के बाद जो कुछ पार्लियामेंटेरियंस थे वो एक तरह का ग्रुप बनाए और उन्होंने नेशनल यूनिटी गवर्नमेंट बनाने के लिए लॉन्च किया स्प्रिंग रिवॉल्यूशन। तो ये म्यांमार में था, ये न्यूज में था, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
ये आपको एक्सप्लेनेशन में दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि Brent crude is often used as a benchmark for the prices of crude. Brent crude है ना, एक डब्ल्यू टी आई था और एक ब्रेंट क्रूड है, तो ये आपको समझ जाए ये किस ब्रेंट क्रूड कौन यूज करता है, है ना, ब्रेंट, ब्रेंट क्रूड कौन यूज करता है? Brent crude is often used as a benchmark for the price of crude oil. It is found in the parts of North Sea of the coast of, कहाँ पे यूज होता है? यूनाइटेड किंगडम एंड नॉर्वे, है ना, ठीक है। तो जो वहाँ पे यूनाइटेड किंगडम और नॉर्वे के बीच में जो नॉर्थ सी है, है ना, वहाँ से जो ऑयल फुल एक्सट्रैक्ट करता है वहाँ पे, वहाँ पे इससे ब्रेंट क्रूड से आ, क्या कहते हैं, ये बेंचमार्क है crude price, crude, crude oil के प्राइस को मेजर करने का, ठीक है। सो ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। ये एक्सप्लेनेशन है। Brent blend is one of the two internationally recognized type of crude oil that are used for as benchmark for price of crude oil. एक डब्ल्यू टी आई मैंने बोला था आपको, Brent blend comes from the North Sea and is considered a light sweet crude oil. Brent blend is more than half of the crude oil traded, जितना इंटरनेशनली ट्रेड होती है उसमें आधा ब्रेंट ब्लेंड ही होती है, ठीक है। The Supreme Court cases of Ram Kripal versus state of Madhya Pradesh recently news में था। Ram Kripal versus state of Madhya Pradesh ये किस चीज़ के लिए था? ये आपको सुप्रीम कोर्ट का केस जो है ये दो हज़ार सात के, 2007 में सुप्रीम कोर्ट का केस था और वो था वुमेन्स, वुमेन्स मॉडेस्टी के ऊपर, ठीक है, क्लियर, ठीक है। सो ये जो रिलेटेड था वो विमेंस के मॉडेस्टी, मॉडेस्टी का मतलब ये होता है आपको कि आ, ये आपको विमेंस मॉडेस्टी में इसमें ये हो गया आपको, मॉडेस्टी का मतलब हो गया डेकोरम, है ना, डेकोरम है ना, या डिसेंसी, ये विमेंस की वो इस पर बात किया था, ठीक है, ओके। तो आपको इसके बारे में एक्सप्लेनेशन में दिया गया है। Ram Kripal versus state of Madhya Pradesh, आप याद रखें सुप्रीम कोर्ट में जो विमेन मॉडेस्टी के बारे में बताया था, ठीक है ना। अब है कि एक है पारसनाथ पर्वत, ये न्यूज में था। ये पारसनाथ पर्वत क्या है? सो पारसनाथ पर्वत ये कहाँ पे है? तो पारसनाथ पर्वत जो है वो ये माना जाता है, पारसनाथ को आपको पता ही है कि तीर्थंकर माना जाता है जैन में, है ना, तो वो पारसनाथ के नाम पे ही है जो कि तेईसवें तीर्थंकर थे, है ना। तो ये माना जाता है कि 24 तीर्थंकर में से 20 तीर्थंकर जो है वो मोक्ष प्राप्ति यहीं पे किया था, जो पारसनाथ पर्वत है, ठीक है। ये झारखंड में है और झारखंड गवर्नमेंट जो है सो इसको विजिटर्स के लिए ओपन कर रहा है और वहाँ पे गिरिडीह डिस्ट्रिक्ट में है ये, है ना, और रिलीजियस टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाना इसको चाह रहा है, इसलिए ये न्यूज़ में था पारसनाथ पर्वत। तेईसवां तीर्थंकर है पारसनाथ और माना गया है कि 20 में से 24, 24 में से 20 ऐसा है जो मोक्ष प्राप्त किया था उसी पर्वत पे। इसके बाद शत्रुंजय हिल है, holy site of Jain which was recently seen in news. तो शत्रुंजय हिल कहाँ पे है? सो, आ, ये जो शत्रुंजय जैन, जैन कम्युनिटी के लोग हैं वो प्रोटेस्ट कर रहे थे कहाँ पे? आ, गुजरात में है ना, और वहाँ पे जो ये एक्चुअली शत्रुंजय हिल गुजरात में है, प्रोटेस्ट चल रहा था गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, न्यू दिल्ली में, वो बहुत दिन से चल रहा था। इस, इन्होंने डिमांड किया था कि दो होली साइट है, एक सामेद शिखर जो परसनाथ हिल पे है, जो अभी बात किए हैं, तो दोनों याद रखना है आपको, है ना, परसनाथ पर्वत याद रखें हैं, परसनाथ पर्वत, और तो वहाँ पे एक है समेद शिखर, ठीक है, और ऑन पारसनाथ हिल जो झारखंड में है, अभी बात किए थे, तो समेत शिखर भी याद रखना है। और दूसरा शत्रुंजय हिल जो गुजरात में है, पलिटाना गुजरात में है। तो यहाँ पे आ, दो होली साइट को आ, क्या कहते हैं उसको, दो होली साइट को ये करने का, डिक्लेयर करने का, है ना, ठीक है। और वहाँ के एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए कि इसकी होलनेस रहे मेंटेन, इसलिए वहाँ के एरिया को प्रोटेक्ट करने के लिए, तो ये आपको शत्रुंजय हिल गुजरात में है, और जो समेत शिखर है वो पारसनाथ हिल पे है, है ना, और वो कहाँ पे है आपको झारखंड में है। ये हम लोगों ने कर लिया है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो है श्वासरोध, श्वासावरोध या साइफेक एस्फाइक्सिएशन, है ना। एस्फाइक्सिएशन जो है is a condition that occurs. ये कैसे होता है कि एस्फाइक्सिएशन जो है या उसको सफोकेशन भी बोलते हैं, जब पूरे बॉडी में आपको ऑक्सीजन नहीं होगा, डिप्राइड ऑफ ऑक्सीजन, तो वो आपको जैसे आपको डूबने से या अस्थमा के कारण होता है या कुछ फंस गया चोकिंग के कारण होता है, है ना, सो या ड्रग के ओवरडोज के कारण में एस्फाइक्सिया होता है। सो एस्फाइक्सिया जो है वो क्या हो गया, when human body is deprived of oxygen, ये भी न्यूज़ में था। सो एस्फाइक्सिएशन आपको याद रखना है, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अब biomarker is generally used as an indicator of, so biomarker used indicator की तरह यूज किया जा सकता है, है ना। ये बायोमार्कर जो होता है वो यूज इसलिए भी किया जाता है कि आपकी बॉडी जो है सो कैसे किसी ट्रीटमेंट को या किसी डिजीज़ के लिए अगर आप ट्रीटमेंट करा रहे हो तो उस पर कैसे रिस्पॉन्ड करता है, ठीक है ना। तो इसको बायोमार्कर को मोलिकुलर मार्कर भी बोलते हैं, मोलेक्यूलर मार्कर भी बोलते हैं। तो किसको इंडिकेट करता है biomarker? Disease in an organism. Clear, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है, ठीक है। इसको molecular marker and signature model भी बोलते हैं, सिग्नेचर मॉलिक्यूल भी बोलते हैं। अगला है कि सुपर बग्स, ठीक है ना, can develop with the abuse of. Super bug किसके दुरुपयोग से विकसित हो सकता है, ये आपको है क्वेश्चन। सो ये जो होगा सुपर बग जो होगा वो कौन सा होगा, एंटी पैरासिटिक्स या एंटीवायरल्स या एंटीबायोटिक्स या एंटी फंगल, किसी के भी दुरुपयोग से सुपर बग्स हो सकता है, ठीक है ना। अब इसमें क्या है कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस होते हैं, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस जो होते हैं वो क्या है, that are anti microbial resistance, मतलब resistance from resistance from antibacterial, anti fungal, anti वायरल, एंटी पैरासिटिक और एंटी फंगल ड्रग्स से आपको क्या करता है, रेजिस्टेंस देता है। So that's anti microbial resistance. और जब कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है आ, वो बहुत सारे एंटी माइक्रोबियल्स के रेजिस्टेंट हो जाता है, मतलब उससे बच सकता है, तो उसको बोलते हैं सुपर बग्स। ठीक है, कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर ऐसा बन जाता है जो सारी एंटी माइक्रोबियल, जितनी भी एंटी माइक्रोबियल आप खाते हो ना, anti parasite, anti viral, antibiotic, anti fungal, इस सबसे वो दूर हो जाता है, मतलब कि रेजिस्टेंट हो जाता है कि भाई खाते रहो कोई दिक्कत नहीं है, तो उसको बोलते हैं सुपर बग्स। सो सुपर बग्स इस सब के दुरुपयोग से सुपर बग्स हो जाता है, मतलब खाते खाते आदत बन गई। ठीक है, इसके बाद न्यूज में था एक I two U two group. So I two U two में कौन कौन था? आई टू you to जो है उसमें कौन कौन है? इंडिया, फिर आई से इजराइल, फिर यू से चाहिए, है ना, कौन सा हो गया, यूएई एंड यूएस। ये I two U two group है, ठीक है ना। और ये joint investment and new initiative जो वाटर में, एनर्जी में, ट्रांसपोर्टेशन, स्पेस, हेल्थ और फूड सिक्योरिटी में ये नया इनिशिएटिव के लिए कोऑपरेट करने की बात हुई है। So I two U two India, US, UAE और बस है। और ये क्या है, इराक नहीं है, कौन है, इजराइल। ठीक है, so one three and four is right, और एक जो हो जाएगा वो इजराइल हो जाएगा। ये I two U two news में था। अगला है कि which of the following taxes और levies are applicable on the petrol और डीजल इन इंडिया। पेट्रोल और डीजल पे कौन कौन सी टैक्स लगती है? सो पेट्रोल डीजल पे आपको गुड्स एंड सर्विस टैक्स नहीं लगती है, ये तो आपको पता ही होगा। तो सेकंड अगर गलत हो गया तो अब वन थ्री फोर में बात करना है। सो पेट्रोल डीजल पे एक्साइज ड्यूटी लगती है, वैट लगती है, है ना। इसके बाद वैट या सेल्स टैक्स आप बोल सकते हैं। और इसमें आपको agriculture infrastructure and development cess भी लगता है, ठीक है, इसमें सेस भी लगता है। So the answer is one three and four, ठीक है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि carbon taxes are type of Pigovian taxes. अब पिगोवियन टैक्स क्या होता है पहले आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है ना। सो पिगोवियन टैक्स होता है जो tax assessed against a business या इंडिविजुअल जो ऐसी इफेक्ट करती है, जो ऐसी काम करती है, वैसी एक्टिविटी में है जिससे कि एडवर्स इफेक्ट पड़ता है सोसाइटी पे। जैसे सिगरेट है ना, तंबाकू, ये जो कंपनी है अगर मान लीजिए, तो उस पर ये टैक्स लगता है कि भाई ये जो है सो सोसाइटी पे एडवर्स इफेक्ट करता है, तो उसको टैक्स देना पड़ता है, ठीक है। सो कार्बन टैक्स को भी पिगोवियन टैक्स कहा जाता है क्योंकि जो कार्बन टैक्स है ये भी एक तरह का पॉल्यूशन टैक्स है, है ना। So it levies a fee on the production, distribution और use of fossil fuel. Fossil fuel पे जो डिस्ट्रीब्यूशन होती है ये यूज करते हैं, उस पर क्या होता है कि जब उसकी कंबस्चन होती है तो कितने कार्बन इमिट करता है, ठीक है। तो ये आंसर क्या हो जाएगा आपको, they adversely affect the lower strata of society, they follow progressive taxation पर, दे एड्रेस निगेटिव एक्सटर्नलिटी, है ना, वे नकारात्मक बाध्यताओं को संबोधित करते हैं। सो पिगोवियन टैक्स उसको इसीलिए बोलते हैं, कार्बन टैक्स को। फॉसिल फ्यूल पे जो कंजम्पशन होती, कंबस्चन होती है, उस पर से जो इमिट होती है कार्बन, तो उस पर टैक्स लगती है।
नाउ इसमें जो है सो देखो, कल मैंने आपको बताया था बेसल कन्वेंशन बताया था, रोटरडम और एक और कन्वेंशन बताया था आपको स्टॉकहोम कन्वेंशन। आज आपको मैं कुछ और कन्वेंशन बता देता हूँ, इस पर क्वेश्चन आने की संभावना होती है। So Washington convention, so Washington convention जो है ये आपको है, ये साइट्स का है। इसको वाशिंगटन कन्वेंशन जो बना था convention on international trade in endangered species of, ठीक है ना, तो ये जो सो वाइल्ड फ्लोरा और फ्लोना का, तो ये एक ट्रीटी थी टू प्रोटेक्ट इंडेंजर्ड प्लांट्स और एनिमल को ट्रीट करने के लिए, तो वो वहाँ से वाशिंगटन कन्वेंशन हुआ। सो क्या हो गया, hazardous waste, trade in endangered species, migratory species, marine pollution. तो आप समझ गए इसमें क्या आंसर होगा, ए का फर्स्ट का डी हो जाएगा कि इंडेंजर्ड स्पीसीज का प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक ना। इसके बाद है London convention. So London convention जो होगा वो इसको जो है मरीन पॉल्यूशन को आ, के लिए था, प्रिवेंशन ऑफ मरीन पॉल्यूशन के लिए 1972 में आया था। सो मरीन पॉल्यूशन के लिए लंदन कन्वेंशन, एक एक लाइन आपको याद रखनी है। सो टू का बी, सो आंसर तो ये हो गया। इसके बाद बॉन कन्वेंशन, बॉन कन्वेंशन को हम लोग कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पेसीज भी बोलते हैं बॉन कन्वेंशन को। और तो ये बस आप इतना याद रखिए, बॉन कन्वेंशन को कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पेसीज भी बोलते हैं। सो थ्री का सी। और बेसल कन्वेंशन हमने कल बात किए थे transboundary movement of hazardous waste, है ना, एक कंट्री से दूसरे कंट्री में हजार्डर वेस्ट की मूवमेंट के बारे में है। सो आंसर क्या हो जाएगा, ए। सो आंसर आपको समझ में आ गया बी। तो ये आपको एक लाइन में सब याद रखना जरूरी है। अगला है कि येलो स्टोन नेशनल पार्क, ये which wide which is widely considered to be first national park in the world, पहला नेशनल पार्क इसको माना जाता है, ये कहाँ पे है? ये अभी हाल में 151 सेंचुरी मनाया है, है ना, और इसको पूरे वर्ल्ड की पहला नेशनल पार्क माना जाता है, ठीक है। सो ये कहाँ पे है? ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि केसलर सिंड्रोम, ये न्यूज में था कि केसलर सिंड्रोम क्या है। So Kessler syndrome is a phenomenon in which the the amount of junk in orbit, जो अर्थ के अराउंड में जो ऑर्बिट है, है ना, वहाँ पे क्या होता है कि इतने धीरे धीरे जंक हो गए, जैसे मान लीजिए कि आप स्पेस डेवरिज है ना, ठीक है ना, तो वहाँ से जो रियल में सैटेलाइट होगा या एस्ट्रोनॉट्स हो गया या मिशन प्लानर्स वगैरह होगा, उसके लिए प्रॉब्लम हो जाएगा, क्योंकि जो सैटेलाइट वहाँ पर रहता है तो उसकी जो डेवरीज होती है वहीं पर रह जाती है। So this is called Kessler syndrome. तो ये जो है स्पेस जंक के बारे में है, है ना, आ, ठीक है। इस मतलब कि क्या कहते हैं कि जो धीरे धीरे जंक वहाँ पे होती जा रही है वो एक समय में इस तरह इस अमाउंट पे पहुँच जाएगा, ऐसे पॉइंट पे जो बाद में प्रॉब्लम करेगा।
ठीक है, सैटेलाइट्स के लिए जो रियल में जो सैटेलाइट हम छोड़ेंगे तो वहाँ पे वो दिक्कत करेगा क्योंकि पहले से वो रहेगा, ठीक है। सो इसलिए स्पेस जंक पे है, इतना याद रखिए, इससे ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं है। अगला है CAR T cell therapy. So CAR T cell therapy क्या है और ये न्यूज में था, और can be helpful to fight which of the following disease, कौन से डिजीज को आ, ये करता है। तो कार टी सेल्स जो है वो कैंसर को ये करने में आ, क्या कहते हैं, यूजफुल है। ये होता है चिमेरिक एंटीजन रिसेप्टर, ये कार है ना, और टी सेल थेरेपी, ठीक है ना। It's it is the way है ना, ये थेरेपी जो है a way to get immune cell है ना, टी सेल है, इम्यून सेल कौन है, टी सेल, जो एक तरह का वाइट सेल है, और उससे क्या होता है कि कैंसर को फाइट कर सकता है, है ना। तो ये आपको कैंसर में आता है, इससे ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। कार टी सेल आप याद रखो। इसके बाद है हसदेव मूवमेंट, अभी न्यूज़ में चल रहा था, रिसेंटली सीन इन न्यूज, ये किससे रिलेटेड है, Hasdeo news, Hasdeo movement. So Hasdeo movement जो है वो है ये एक्टिविस्ट जो जो कोल माइनिंग के है ना, है ना, ये हसदेव फॉरेस्ट है छत्तीसगढ़ में, वहाँ पे कोल माइनिंग के अगेंस्ट में ये लॉन्च किया गया था। हसदेव फॉरेस्ट ऑफ छत्तीसगढ़ में कोल माइनिंग फॉरेस्ट में कोल माइनिंग के अगेंस्ट में ये मूवमेंट किया गया था, Hasdeo movement. So anti immigrant protest नहीं, लैंग्वेज राइट एग्रेशन नहीं, against the development of river valley project नहीं, एंटी कोल माइनिंग मूवमेंट है ना। हसदेव जो है एक रिवर भी है, है ना, एक रिवर भी है, और जो कि ट्राइब्यूटरी किसकी है, महानदी की, ठीक है। तो ये भी आपको याद रख सकते हैं, ठीक है। और हसदेव जो मैंने आपको बता दिया एक फॉरेस्ट भी है, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। Which of the following products processed has the application of bioprocessing? Bioprocessing का इसमें से कौन सा होगा? सो बायोप्रोसेस जो है वो बायोलॉजिकल साइंस को बायोलॉजिकली बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग में बदलने के लिए जो प्रोसेस होती है उसको बोलते हैं बायोप्रोसेस इंजीनियरिंग, है ना। सो, ये जैसे मान लेते हैं कि जो प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट या सर्विस जो बायो प्रोसेसिंग पे डिपेंड करता है, द प्रोडक्ट और सर्विस से depends on the bio processing, उसको बांटा गया है। एक है बायो फार्मास्यूटिकल, बायो फार्मास्यूटिकल्स, एक होता है थेराप्यूटिक प्रोटीन्स, है ना, जैसे बायोस आपको जो है सो थेराप्यूटिक प्रोटीन इसमें हो गया, बायो फार्मास्यूटिकल्स में थेराप्यूटिक प्रोटीन्स हो गया, पॉलीसैकेराइड्स हो गया, वैक्सीन हो गया, डायग्नोस्टिक हो गया, है ना। और एक होता है speciality product and industrial chemicals जिसमें एंटीबायोटिक आ जाता है, तो ये सारी चीज़ें आ जाती है। और एक इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट एड्स होती है।
तो वो हो गया bio processing products and services use to control और रिमेडिएट टॉक्सिक वेस्ट को कंट्रोल करने के लिए वो होता है। तीन होता है, एक बायोफार्मास्यूटिकल्स होता है, है ना, जो वैक्सीन वगैरह उसमें आ जाता है। एक होता है इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट एड होता है जिसमें आ जाता है आपको टॉक्सिक वेस्ट को हटाने का, रेमेडी करने का। और एक स्पेशल प्रोडक्ट्स और एंड इंडस्ट्रियल केमिकल्स होता है जिसमें एंटीबायोटिक वगैरह आ जाता है, वैल्यू एडेड फूड्स वगैरह आ जाते हैं। सो इसमें क्या हो गया, कंट्रोल और रिमेडिएट टॉक्सिक वेस्ट, एंटीबायोटिक और थेराप्यूटिक, ये तीन तरह का ही होता है, है ना, समझ गए आप। और जो कंट्रोल और रेमिडिएट टॉक्सिक वेस्ट हो जाएगा वो एनवायरमेंट मैनेजमेंट एड्स में आ जाएगा, बायो प्रोसेसिंग, एंटीबायोटिक इसमें आ जाएगा, special product and industrial chemicals में। ये सारी एक्सप्लेनेशन में दी हुई है। So answer is 1 2 3। अगला है कि golden triangle is a tri junction where the Mekong river at a confluence point split the land masses of which of the following, किस कंट्री को लैंड मास को बदलती है। सो, इसमें जो है जो ट्रिपल गोल्डन ट्रायंगल है या ट्राई जंक्शन है जहाँ पे मेकोंग जो है सो ये करता है तीन नेशन को, वो कौन कौन नेशन है, म्यांमार है, थाईलैंड है और लाओस, लाओस है। सो 1 3 एंड 5, ठीक है, ये आपको एक्सप्लेनेशन है। देखो it is the it had become the focal point of an international network of illegal opium and heroin trade के लिए फोकल पॉइंट हो गया। नाउ मार्पोल कन्वेंशन, हम सारी कन्वेंशन बता रहे हैं, एक क्वेश्चन पूछने की संभावना है। सो मार्पोल कन्वेंशन जो है न्यूज में रहता है वो किस चीज़ के लिए होगा। अब मार्पोल का अगर फुल फॉर्म भी पता होगा आपको तो आप बना लोगे, है ना। So this is the international convention on for prevention of pollution from ship, pollution from ship से पॉल्यूशन को ये करने के लिए, so prevention of pollution from ship के लिए ये मार्पोल आया था, है ना। और ये 1973 में ये हुई थी, क्या कहते हैं, कन्वेंशन को अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। तो ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्वेश्चन है, in legislative parlance the term guillotine is used in the concept. Guillotine आप सुने होंगे, है ना। सो लेजिस्लेटिव में, में आपको गिलोटिन आप सुने होंगे। ये होता है क्या कि जो फाइनेंशियल बिजनेस है उसको फास्ट ट्रैक करने के लिए यूज होता है। तो passage of no no confidence motion नहीं, सो फाइनेंशियल बिजनेस को पास करने के लिए यूज होती है, है ना। जैसे मान लेते हैं कि अगर बजट प्रेजेंट हुआ पार्लियामेंट में, ठीक है ना, तो वो बात चली है, सब पे चर्चा चली है, है ना, और फिर जब डिबेट हो जाती है तो स्पीकर गिलोटिन करता है, मतलब कि बाकी जो भी आउटस्टैंडिंग डिमांड्स हैं, है ना, उसको एक बार में वोट पे डाल देता है, ठीक है ना। ये लास्ट डे, लास्ट डे को होता है, ठीक है ना। सो इससे क्या होता है, जल्दी से आपको फाइनेंशियल भी पास हो जाता है और पूरी प्रोसेस जो है सो कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो ये पासेज ऑफ फाइनेंशियल बिजनेस के लिए गिलोटिन का वर्ड यूज होता है। ग्रे जोन ऑपरेशन एक टर्म था, वो किस चीज़ से एसोसिएटेड था? सो ग्रे जन जोन ऑपरेशन है वो है आपको आ, ये नया वारफेयर है, cyber warfare, grey zone operations, है ना। आ, ये साइबर वारफेयर्स का है, है ना।
क्लियर? तो ये आपको एक्सप्लेनेशन है। अगला क्या है, the term absorptive capacity and carrying capacity. So what is absorptive capacity and what is carrying capacity. So carrying capacity हम लोगों ने बात किया था पिछले वीडियो में, पॉल्यूशन वाले में कैरिंग कैपेसिटी। एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी क्या होता है कि ability of environment to absorb degradation, कितना डिग्रेड करोगे तो सह पाएगा। जैसे मान लीजिए कि आपके साथ अत्याचार हो रहा है, कितना अत्याचार करोगे तो आप सह पाओगे, दैट्स है एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी। और कैरिंग कैपेसिटी होती है कि जैसे मान लीजिए कि आप कमाते हो तो कितने लोग और हो पाएंगे आपके घर में आ जाएंगे तो आप उसको पे कर पाओगे या खिला पाओगे अच्छे से, that's a carrying capacity. So earth की भी एक कैरिंग कैपेसिटी है, है ना, कि इतना ज़्यादा कर सको, इससे ज़्यादा होगा तो एक्सट्रीम हो जाएगा, ठीक है। सो एब्जॉर्प्टिव कैपेसिटी और कैरिंग कैपेसिटी जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे है, है ना। इसके बाद किरीट पारिख कमेटी न्यूज में था। किरीट पारिख कमेटी, ये किरीट पारिख कमेटी किस चीज़ के लिए था? सो ये प्राइसिंग मैकेनिज्म को जैसे कि वो बताने के लिए, जो नेचुरल गैस थी उसकी प्राइस चेंज करने के लिए जो आपको ONGC, oil India limited, है ना, ये सब मिल करके ये एक बनाया था, ठीक है ना, कि प्राइस मैकेनिज्म कैसा होना चाहिए, ठीक है। तो उसके जो हेड थे वो थे किरीट पारिख कमेटी। इससे ज़्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। इसके बाद रेंके कमीशन है, वो भी न्यूज में था। रेंके कमीशन किस चीज़ के लिए था? तो सब कैटेगराइजेशन ऑफ ओबीसी के तो आपको पता होगा, जस्टिस जी रोहिणी कमेटी है। सो डी नोटिफाइड ट्राइब के लिए, है ना, और ये जो है सो ये आपको रेंके कमीशन बिठाई गई थी, ठीक है। So national commission for denotified nomadic and semi nomadic tribes, ये 2006 में बनाई गई थी, है ना। और उस समय जो गवर्नमेंट थे, और इसके हेड कौन थे? बालकृष्ण, बालकृष्ण सिद्धराम रेनके, ठीक है। तो ये थे, और इन्होंने 2008 में रिपोर्ट्स किया था, है ना। आ, और इसमें इन्होंने कहा था कि ये जो ट्राइब्स हैं वो, ये बड़ी आयरनी है कि ये ट्राइब्स को अभी हमारे संविधान के मेकर्स ने भी और इनको कॉन्स्टिट्यूशनल कोई राइट नहीं दिया, है ना, और ये डिप्राइव्ड हो गए सारी कॉन्स्टिट्यूशनल सपोर्ट से भी। तो ये आपको डिनोटिफाइड ट्राइब पे है, बाकी आप इसको पढ़ लेना। अगला है the most common chemicals use for cloud seeding. Cloud seeding बारिश करवानी है, है ना, तो कुछ केमिकल्स यूज करके बारिश करवाई जाती है, तो उसमें कौन सा होता है, चाहे ड्राई आइस से भी कर सकते हो, या सोडियम आयोडाइड AgI, है ना, या पोटासियम आयोडाइड या सोडियम क्लोराइड का छिड़काव करके आप ये कर दोगे। तो अब इसमें अगर आप केमिस्ट्री जो ज्योग्राफी पढ़े होंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्लाउड सीडिंग जो होता है वो सिल्वर आयोडाइड या पोटासियम आयोडाइड या ड्राई आइस को यूज करके आप करते हो, ठीक है ना, जिससे क्या होता है बारिश हो जाती है। हाइग्रो एक न्यूक्लियस चाहिए होता है, वो हाइग्रोस्कोपिक ये मटेरियल्स हैं तो वहाँ पे एक न्यूक्लियर बन जाता है जिससे कि बारिश होता है, है ना। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये याद रखना है। अगला है कि केपटाउन कन्वेंशन, अब ये भी याद रखो, केपटाउन कन्वेंशन भी न्यूज में था। सो केपटाउन कन्वेंशन जो था वो एयरक्राफ्ट इंजन और स्पेयर पार्ट्स की फाइनेंसिंग और लीजिंग के लिए ये ट्रीटी बनी थी 2001 में। सो आंसर क्या हो जाएगा? Financing and leasing of aircraft engine and spare parts, है ना। और इसमें जो एविएशन सेक्टर है उसकी ग्रोथ के लिए बात की गई थी कि इसको ग्रोथ की प्रोटेक्ट करनी चाहिए, और इंडिया इसको ये जो कन्वेन केपटाउन कन्वेंशन है उसको 2008 में सीड किया था, बट अभी तक इसको पार्लियामेंट में रेटिफाई नहीं हुआ है, ठीक है, क्लियर। तो ये आपको याद रखना है, इसलिए न्यूज में था। अगला है कि द फेमस किहोतो होलोहन, है ना, किहोतो होलोहन बनाम जचिल्लू ये केस हुई थी। किहोतो होलोहन बहुत फेमस है, अभी तो बहुत न्यूज़ में चल रहा है। ये एंटी डिफेक्शन लॉ है जो आपको ये जो केस हुई थी 1992 में, और इसमें जो है, इसमें जो फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट था कॉन्स्टिट्यूशन का, फिफ्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिसमें टेंथ शेड्यूल को ऐड किया गया था एंटी डिफेक्शन लॉ को, उसको अफेल्ड किया था किहोतो होलोहन वर्सेस जचिल्लू केस में, ठीक है, क्लियर। और इसमें सिर्फ एक चीज़ को आप, एक ही जो थी, एक पॉइंट था जिसको सुप्रीम कोर्ट ने काट दिया था कि decision of speaker relating to disqualification can not be judicially, बोला कि नहीं नहीं जुडिशियली तो रिव्यू हो ही सकता है, ठीक है। अगला है कि मनमादुरई पोटरी, अब मनमादुरई पोटरी है ये न्यूज में था, ये इसको जीआई टैग मिला है, ये कहाँ से बिलोंग करता है? सो मनमादुरई पोटरी पोटरी जो है वो तमिलनाडु से बिलोंग करता है, तमिलनाडु में इनको अभी जीआई टैग मिली है, ठीक है। ये मनमादुरई शिवा शिवगांगी डिस्ट्रिक्ट में तमिलनाडु में है, है ना। और ठीक है ना, ये जो पॉट बनाती है यहाँ पे, और ये बहुत फेमस है, यूनिक टाइप की बनाती है, तो भी जियो टाइप तभी जीआई टैग मिली है। अगला है ऑपरेशन कावेरी, ये न्यूज में था। सो ऑपरेशन कावेरी क्या है? सो ये ऑपरेशन कावेरी है, अब दो तीन ऑपरेशन तो आपको याद ही रखना चाहिए। ये इंडियन गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था कि वहाँ से सूडान में जो वॉर हो गया था तो वहाँ से अपने इंडियन फोर्स, इंडियन ये वहाँ से अपने इंडियंस को निकालने के लिए, और उसमें इंडियन फोर्स, इंडियन नेवी और इनमें मिनिस्ट्री ऑफ, आपको याद रखना है कावेरी में कौन कौन थे, एयरफोर्स, एयरफोर्स थे, इसके बाद नेवी था, एंड ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स था। सो ये तीनों मिल करके और evacuate Indian stuck in Sudan, तो ये आपको याद रखना है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है तो global multi dimensional poverty index कौन रिलीज करता है? So global multi dimensional poverty index जो है वो United National Development Programme launch करता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ये एक्सप्लेनेशन है। अगला है कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स कौन रिलीज करता है? So world press freedom index कौन रिलीज करता है, ये आपको पता ही होगा, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर, है ना। इंडिया का रैंक 2023 एडिशन में क्या था? 161, टोटल 180 कंट्री में से 180। वो तो न्यूज़ देख के आपको पता चल ही जाता है कि 160 भी बहुत ज़्यादा मिल गया। ठीक है, सो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स। अगला है the under construction Zojila tunnel, recently news. Zojila tunnel कहाँ से कहाँ तक है, अभी न्यूज़ में था। तो जोजिला टनल लद्दाख और जम्मू कश्मीर के बीच में है, है ना। All weather connectivity between the union territories of Ladakh and union territory of Jammu and Kashmir. ये इंडिया का लॉन्गेस्ट रोड टनल है, लॉन्गेस्ट रोड टनल है जो जिसकी लेंथ 14.15 किलोमीटर है और ये बाई डायरेक्शनल है, मतलब दोनों तरफ से आ जा सकते हैं, है ना, बाई डायरेक्शनल है। ठीक है, और एशियाज लॉन्गेस्ट ऐसा माना जाता है कि बाई डायरेक्शनल टनल होगा। सो लद्दाख और जम्मू कश्मीर को कनेक्ट करता है। अगला है कि हैंडबॉल रूल। अब हैंडबॉल रूल जो है सो ये कहाँ पे था, किस चीज़ में था? सो हैंडबॉल रूल, रूल जो है वो फुटबॉल के लिए था। अभी चूँकि फीफा वर्ल्ड कप हुआ था और ये इसलिए न्यूज़ में था कि हैंडबॉल जो होगा एक ऑफेंस होता है फुटबॉल में, ठीक है ना, जिसमें कि एक आउटफील्ड प्लेयर जो है वो बॉल को टच करता है अपने हैंड से, है ना, ठीक है, या गोलकीपर अपने पेनाल्टी बॉक्स के बाहर टच करता है। तो आप हैंडबॉल रूल याद रखो बस फुटबॉल का, इससे ज़्यादा दिमाग इस पर नहीं लगाना है। अगला है who among the following known है पायोली एक्सप्रेस। ये पायोली एक्सप्रेस किसको बोलते हैं? सो ये पीटी उषा को पायोली एक्सप्रेस भी बोलते हैं। ये दौड़ती थी, है ना, पीटी उषा। सो ये हो गया। इसके बाद हम लोग कुछ बात करते हैं कि इसके अलावा भी कुछ चीज़ें हम लोग बात कर लेते हैं, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट में अगर आप, आप पेपर देने जा रहे हो तो मिनिस्ट्री ऑफ लेबर एम्प्लॉयमेंट के बारे में कुछ पता होना चाहिए। So ministry of labour employment का बहुत सारे ई श्रम पोर्टल आप जरूर पढ़ के जाना। ई श्रम पोर्टल जो माइग्रेशन वाला है वो श्रम वाला जितना भी है वो पढ़ के जाना। एक आपको इसमें है कि national child labour project scheme है, एन सी एल पी, ये सेंट्रल सेक्टर है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की पूरी इसमें होगी। और चाइल्ड लेबर के रिहेबिलेशन इसका पर्पस है, जो चाइल्ड बिलो 14 साल से कम के चाइल्ड के और 18 साल से कम के एडोलेसेंट के ये टारगेट ग्रुप है। ये डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटीज़ के थ्रू ये इम्प्लीमेंट होगा और to eliminate all forms of child labour, है ना, हर तरह के चाइल्ड लेबर को एलिमिनेट करना, अवेयरनेस उसका फैलाना और child labour monitoring, tracking and reporting system बनाना। ठीक है, सो इसमें दो तरह से रिहेबिलेशन होता है। एक जो आठ, पाँच बरस से आठ बरस के बच्चे होते हैं उसको, और एक 9 से 14 रहते हैं उसको कैसे करने हैं। तो जो आठ बरस, पाँच बरस से आठ बरस रहता है उसको फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में आपको लेके जाना है रिहेबिलिटेट करने के बाद, ठीक है ना, उसको पढ़ाना है। और जो 9 से 14 है उसको आपको स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर में डालना है, जिससे कि वोकेशनल एजुकेशन और कुछ ऐसा आ, इसको मिल जाए। तो ये याद रखना है। इसके बाद हम लोग जो बात किए थे I L O convention 182 बात किए थे, है ना, worst form of child labour, ये बात कर चुके हैं। और इसमें I L O convention 138 भी बात किए थे, मिनिमम एज एम्प्लॉयमेंट है, ठीक है, ठीक है। और ये child labour prohibition and regulation amendment act 2016 था। इसमें किसी भी ऑक्यूपेशन में, ये हम लोग पढ़े हुए हैं चाइल्ड लेबर एक्ट में, चौदह ईयर से आ, अंदर के बच्चे हैं उनमें काम नहीं करनी है, और अठारह से कम वाले में हजार्डस में नहीं करने हैं, ठीक है। और इंडिया ने जो रेटिफाई किया 182 और 138 को इंडिया ने भी रेटिफाई किया है, ठीक है। सो ये हो गया आपको एन सी एल पी। और इसमें पढ़ा था कि डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटी के थ्रू ये जो है सो इम्प्लीमेंट होगा एन सी एल पी प्रोजेक्ट। तो वो डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट सोसाइटी क्या है, ये कलेक्टर या डी एम के अंदर में होगा, और ये हमेशा जहाँ भी हजार्डस ऑक्यूपेशन होता होगा वहाँ पे क्या करेगा, सर्वे करेगा कि वहाँ पे बच्चे तो काम नहीं कर रहे हैं, है ना, ठीक है। और इसके बाद एक पेंसिल प्लेटफॉर्म था जहाँ पे कितने कितने चाइल्ड हैं और इसका जो है सो वो सारी डाटाबेस होगी, है ना, चाइल्ड कितने ट्रैफिक हुए हैं, ये सब। Platform for effective enforcement of no child labour, तो ये सारी डिटेल जो होगी वो पेंसिल प्लेटफॉर्म पे होगी। इसके बाद एक न्यूज़ में था यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, जो बारह डिजिट का यूनिक नंबर होगा वो हर एम्प्लॉय को मिलेगा जो ईपीएफ में कॉन्ट्रैक्ट करता है, तो ठीक है। नेशनल कैरियर सर्विस पोर्टल है एक, जहाँ पे रजिस्ट्रेशन करेगा एम्प्लॉय और जॉब सीकर भी करेगा। एक प्लेटफॉर्म बनाया गया है जिसमें कि जॉब मिलेगा, प्लेसमेंट ऑर्गेनाइजेशन, ट्रेनिंग प्रोवाइडर, ये सब होगा। और ये सब ऑनलाइन एक जगह करने के लिए नेशनल कैरियर सर्विस पोर्टल बनाया गया है कि आप देखो जॉब जिसको है वो डालेगा, फिर उसको जॉब मिल जाएगी। इसके बाद एक चीज़ आप याद रखें, आईएलओ का जो डायरेक्टर जनरल है वो गिलबर्ट होंगबो है, जो टोगो कंट्री का है, जो टोगो कंट्री वेस्ट अफ्रीका में है। और डब्ल्यूटीओ डायरेक्टर जनरल जो हैं अभी नागोजी ओकोंजो इवेलिया हैं, और ये जो है सो नाइजीरिया की हैं और अफ्रीका की है ना। So first women and first African जो है वो इसके डब्ल्यूटीओ डायरेक्टर जनरल है। क्लियर? ठीक है, okay. So this is all about for current affair section. आप टाइम है तो इनफाइनाइट है, जितना पढ़ना है पढ़िए, कोई ऐसा इशू नहीं है, बट इतना कम से कम एटलीस्ट आपको इतना जितना हमने तीन दिन में किया है उतना आपको करना पड़ेगा। pdf से आप बार बार रिवाइज कीजिए इसको, है ना। Stay positive, work hard, hard करिए एंड मेक it happen, ठीक है ना। रिजल्ट के बारे में सोचना नहीं है, आप इसकी सही से करो, pdf आपको मिल जाएगी। एंड uh, जो मैंने आपको बताई थी कि Google फॉर्म है, वहाँ पे अपनी क्वेरी रखिए। सो एक से दो दिन में मैं वो लास्ट फिफ्टीन डेज़ की क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो मैं आपको बना के वीडियो दूंगा, ठीक है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। और ये pdf, pdf आपको यहाँ से मिल जाएगी, ठीक है। So thanks for watching.